हाय गाइस, मैं हूँ रोशी। स्वागत है आपका Roshiscorner में, जहाँ हम बात करते हैं फैशन और स्टाइलिंग की, स्टिचिंग की और डीआईवाईज़ की, क्योंकि यह है एक मॉम्स चैनल। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप 10 मिनट में इस तरह एक टिन से Floor pouf बना सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 मिनट में, ज़ीरो बजट में। तो देखिए कैसे मैंने ये बनाया है, तो चलिए देख लेते हैं। देखिए ये मैंने टिन ले लिया है, मेरे घी का टिन था और ये उसका, तो आज हम इसी से एक पफ बनाएंगे अपना सिटिंग के लिए। और ये मैंने इसका बोर्ड, गत्ता भी संभाल के रखा था ताकि मैं इसको इसमें डाल दूं, जिससे कि क्या है कि ये जो टिन है वो आवाज़ नहीं करता। बट अगर आपके पास गत्ता नहीं है तो आप इसकी जगह कोई फैब्रिक भी 2-3 लेयर में लगा सकते हैं, जिससे ये ठीक कंफर्टेबल रहेगा। तो साथ ही अब देखिए मैंने अपनी एक पुरानी टी शर्ट ले ली है, जिसको हम, बिल्कुल एक रेक्टेंगल पीस में निकालना है हमने। तो हम इस तरह से इसको स्ट्रेट कट करेंगे। ये स्लीव्स भी इसकी कट कर देंगे और जो इसका हमारा नेक है हम उसे भी कट कर लेंगे, रेक्टेंगल पीस निकालेंगे। तो चलिए इसको कट कर लेते हैं। और इधर मैंने उसको कट कर लिया था, तो इसको बाद मैंने ये टिन को अपने इस, जो मेरा कवर था इसका उसमें डाल दिया है और इसको अब मैं टेप से या ग्लू गन से किसी से भी इसे चिपका दूंगी। देखिए आप, मैंने आपको पहले भी बोला है कि आप इसकी जगह कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास गत्ता नहीं है आप फैब्रिक भी लगा सकते हैं इस पर, तो आप फैब्रिक यूज़ कर लीजिए। तो ये देखिए मैंने टी शर्ट को कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जहाँ से हमने कटिंग की है वहाँ पे हम सीम लगा देंगे ताकि ये हमारी एक बैग सा बन जाए। तो ये देखिए मैंने सीम लगा दी है, आप देख सकते हैं। तो ये मेरी आ, मैंने तीनों तरफ से इस पे सीम लगा दी है। सिर्फ जो हमारी टी शर्ट का नीचे का पार्ट है वो ओपन रहेगा। तो, तो चलिए अब बॉक्स को देख लेते हैं। ये देखिए ये मेरा लूज़ है जो ऊपर से बॉक्स। अब हम इसको ग्लू गन से या आपके पास फेविकॉल है या आप इसे सेलो टेप से कर सकते हैं, आपका अपना है, आपके पास जो चीज़ अवेलेबल हो आप उससे इसको फोर स्टिक कर सकते हैं ताकि ये इस तरह से गत्ते इसके निकले नहीं। तो मैंने इसे ग्लू गन की हेल्प से मैंने इसे कर दिया। तो ये देखिए ये हमारा बॉक्स रेडी हो गया है। अब जो हमने टी शर्ट को बनाया था वो हम इसके ऊपर इस तरह से डाल देंगे। देखिए उसके बाद इसके जो कॉर्नर्स निकलेंगे उसको हम स्टिक करेंगे, चाहे हम उसे नीडल थ्रेड से कर सकते हैं, ग्लू गन यूज़ कर सकते हैं, फेविग्लू यूज़ कर सकते हैं, या आप सेफ्टी पिन्स भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है।
देखिए, आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां से जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और जो भी आपकी क्वेरीज़ है आप वहां पर मुझसे पूछ सकते हैं मैसेज करके। तो चलिए आगे करते हैं।
तो ये देखिए मेरे दोनों जो इसके कॉर्नर्स थे वो इस तरह से मैंने इन्हें चिपका लिया है और ये चिपक गए हैं। अब चलिए हम इसको उल्टा कर देते हैं और नीचे का जो हमारा ये टी शर्ट है हम इसको देख लेते हैं। ये देखिए इसको इस तरह से आप टाइट कीजिए और आपको सेफ्टी पिन्स मैंने आपको बोली थी कि सेफ्टी पिन्स चाहिए तो आप इस तरह से करके, तो ये देखिए मैंने सेफ्टी पिन ले ली है। अब देखिए अब हम इसे इस तरह से लगाएंगे इसे। देखिए पहले एक साइड इधर से और एक साइड इधर से लेके आपने इसको स्ट्रेट जो है उनको इक्वल करके इस पे सेफ्टी पिन्स को प्लेस कर देना है। ये देखिए इस तरह से आप सेफ्टी पिन से इसे सिक्योर कर लीजिए और इसके इसके बाद हम दूसरी तरफ से भी ऐसे ही सिक्योर कर लेंगे इस टी शर्ट को, क्योंकि देखिए टी शर्ट का फैब्रिक जो होता है स्ट्रेची होता है तो इजीली ये हो जाएगा और सॉफ्टन भी होता है टी शर्ट का फैब्रिक, इसीलिए मैंने ये चूज़ किया था और देखने में भी सुंदर लगता है। तो ये देखिए ये हमारा सिक्योर हो गया है। अब हम इसके ये दोनों कॉर्नर्स को पकड़ेंगे और इस पर एक सेफ्टी पिन हम लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से अब हम इस पर सेफ्टी पिन को लगा देंगे। देखिए आप अपने हाथ को बचाते हुए लगाइए कि कहीं ये नहीं हो आपका फिंगर उसमें आ जाए, तो बी केयरफुल। तो ये देखिए ये हमारा रेडी है। अब इसके ऊपर हम बैठने के लिए बनाएंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर कोई वुडन का पीस भी रख सकती हैं, उसे फेविकोल से चिपका के, जैसे भी, लेकिन मैं एक कुशन कवर बनाऊंगी। ये देखिए तो ये मेरे पास कुछ फैब्रिक्स थे, मेरे बचे हुए फैब्रिक हैं। ये मेरी एक शर्ट का स्लीव्स का पार्ट है। देखिए मेरी kurti की स्लीव्स लंबी थी, लॉन्ग स्लीव्स थी और मैंने उसे वन फोर्थ कर दी हैं, तो उसमें से ये फैब्रिक बचा था वो लिया है। और बाकी भी मेरे मैंने ऑलरेडी पहले भी आपको दिखा चुकी हूँ। तो ये मेरे उसमें से ये उसी के ऊपर पैटर्न का पट्टी लगी हुई थी, इस पर स्ट्रिप लगी हुई थी पाइपिंग, तो मैंने ये भी रख लिया है क्योंकि मुझे इतना ही चाहिए पीस। तो ये देखिए इस तरह के छोटे छोटे जो आपके पास पीसेस पड़े हुए होते हैं तो आप उनसे मैं उन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं इन्हीं की अब स्ट्राइप्स कट कर लूँगी। ये देखिए मैंने सवा दो इंच की या आप ढाई इंच जितनी भी आपको चौड़ी पट्टी चाहिए, आप चाहे तो एक इंच की काट सकते हैं, आप चाहे तो तीन इंच की भी काट सकते हैं। तो आप पे है डिपेंड आप कितनी चौड़ी पट्टी चाहते हैं।
तो इस तरह से मैंने सवा दो इंची की ये स्ट्राइप्स कट कर ली हैं और अब इन्हीं को ही ज्वाइन करते हुए मैं एक कुशन कवर बना रही हूँ इसी का पफ के लिए। तो चलिए मैं दिखा देती हूँ आपको मैंने किस तरह से बनाया है।
तो देखिए आ गए हैं। चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने किस तरह से इसे स्टिच किया है। सबसे पहले देखिए हम इस तरह से एक स्क्वायर पीस ले लेंगे। आप सवा दो बाय सवा दो का ले सकते हैं या दो बाय दो का, कोई भी आप लीजिए। और एक उसके साथ इस तरह से आप दूसरी स्ट्रिप जो है वो उसे इस तरह से जोड़िए। तो देखिए अब हम इसको स्टिच करेंगे। देखिए कोशिश ये आप कीजिए कि जो आपकी स्टिच सीम लगे वो बिल्कुल सीधी लगनी चाहिए, क्योंकि जहाँ पे भी अभी आपकी हल्की सी भी टेढ़ी हो गई तो वहाँ से ये जो फैब्रिक है दिखने में ख़राब लगते हैं। तो ये देखिए मैंने सीम लगा ली है, मैं आपको दिखा देती हूँ। और कोशिश कीजिए कि जब भी आप इस तरह का अपने बचे हुए फैब्रिक्स को यूज़ करके कुछ बनाना चाहें, चाहे तो आप टेबल मैट बना सकते हैं, टेबल कवर बना सकते हैं, कुशन कवर बनाएं, बेडशीट भी बना सकते हैं, जो भी आप बनाएं कोशिश कीजिए कि कॉटन फैब्रिक ही हो, क्योंकि कॉटन फैब्रिक क्या है वो जैसे रेयॉन होता है या वो थोड़े सॉफ्टी होते हैं तो वो इधर उधर फिसल से जाते हैं। तो कोशिश कीजिए आप कॉटन के ही लीजिए। तो ये देखिए ये हमारी सीम लग गई थी और ये इस तरह से मैंने, अब हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए कटिंग के बाद ये इस तरह से दिख रहा है। तो ये देखिए बिल्कुल स्ट्रेट है। अगर आपका स्ट्रेट नहीं आ रहा है, थोड़ा सा आ रहा है इस तरह से, तो आप उसे स्केल से निशान लगा के कट कर सकते हैं। तो अब हम नेक्स्ट जो फैब्रिक है इस वाले फैब्रिक को इस पे जोड़ेंगे। तो देखिए अब हमने जो हमारी लेंथ में पीस हो गया है अब उस पर हम इसको रख के और इसे स्टिच कर देंगे। तो नेक्स्ट स्टिचिंग भी आपकी ऐसे ही होती जाएगी। जैसे अब हमने वाइट ऑफ वाइट कलर वाला फैब्रिक जोड़ा है तो ऑफ वाइट फैब्रिक से ही हम नेक्स्ट वाली जो स्ट्रिप है वो वहाँ से जोड़ेंगे। तो ये देखिए ये भी मेरी सीम लग गई है। बहुत इजी है बनाना, टफ मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी, क्योंकि ऐसे जो डी आई वाइज होते हैं या इस फैब्रिक ऐसे बचे हुए फैब्रिक से जो आप स्ट्रिप्स कट कट के जो बनाते हैं उसमें थोड़ी आपको हार्ड वर्क ज़्यादा करना पड़ता है और थोड़ा सा आप पेशेंस भी रखेंगे तो वो और सुंदर बनती है चीज़। तो ये देखिए ये मेरे तीन फैब्रिक जोड़ के इतना फैब्रिक हो गया है। तो अब हम क्योंकि ये मेरे कॉटन के हैं तो मैं हाथ से भी इसे जैसे हम प्रेस करते हैं उस तरह से हो सकता है। तो देखिए क्योंकि सीम्स लगाते हुए कुछ ना कुछ टेढ़ा हो ही जाता है, तो अगर आपको इस तरह से लग रहा है तो ये देखिए मैंने स्केल से इन पे निशान लगा लिए हैं, क्योंकि ये बिल्कुल स्ट्रेट नहीं थी और ऐसे फैब्रिक्स में बिल्कुल स्ट्रेट फैब्रिक होना चाहिए, बिल्कुल सीधा, कहीं से भी ऊपर नीचा नहीं होना चाहिए। ये देखिए, इतनी इतनी सी कटिंग मैंने कट कर ली है। अब ये देखिए, इसमें भी आपको दिख रहा होगा, तो इस पर भी मैंने अब स्केल रख के इसे स्ट्रेट लाइन लगा लूँगी। ये देखिए, आप देख रहे हैं। तो अब हम इस पर भी, क्योंकि देखिए जो कटर यूज़ करते हैं उससे तो ठीक रहता है, स्केल रख के कटिंग कर लेते हैं, लेकिन मेरे पास अब जैसे स्केल नहीं था या आम सबके पास कटर नहीं होता है, तो इस तरह से हम जब कैंची से काटते हैं तो थोड़ा बहुत ऊंचा नीचा हो जाता है। तो आप इस तरह से उसे इक्वल कर सकते हैं थोड़ा थोड़े फैब्रिक लगाने के बाद। तो ये देखिए, मैंने स्केल रख के उसे निशान लगाया और इसे बिल्कुल स्ट्रेट कट कर लिया है। अब चारों तरफ से मैं इसे ऐसे ही कर दूँगी। तो ये देखिए, मैं आपको बता रही थी कि कैसे आपने फैब्रिक्स जोड़ने हैं। जहाँ पे आप फैब्रिक लास्ट फैब्रिक को जो ज्वाइन करेंगे उसी से आपने फिर नेक्स्ट फैब्रिक को जोड़ देना है। ये देखिए, आप देख रहे हैं, क्योंकि मैं फास्ट इसलिए दिखा रही हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। तो ये मैंने पिंक यूज़ किया। अब पिंक के पास से ही हम दूसरा फैब्रिक लगाया है। ये देखिए, अब ब्लू फैब्रिक के पास से ही हम लगाएंगे। तो ये मेरा फैब्रिक जो था, मुझे एक स्ट्रिप और जोड़नी है, उसमें कम है। मैंने ये 11 बाय 11 इंचेस का बनाया है ये कवर। तो ये देखिए, ये मेरा लास्ट स्ट्रिप है जोड़ने की, तो मैं इसे जोड़ लेती हूँ। तो मेरा 11 बाय, देखिए अगर आपका, आपको जो जितना भी चाहिए, आप 11 इंची बना सकते हैं, 13 बना सकते हैं, 9 बना सकते हैं, जो भी है। अगर ये इस तरह से स्ट्रिप जोड़ने के बाद अगर आपके पास एक्स्ट्रा फैब्रिक है थोड़ा सा, तो आप उसे कट कर सकते हैं। तो आप उन्हें कटिंग कीजिए और उस तरह से यूज़ कीजिए। तो देखिए, मेरा ये फैब्रिक तैयार हो गया है। अब मैं इसकी 11 बाई eleven and half inch रख के, क्योंकि मुझे हाफ इंच सीम अलाउंसेस भी रखना है, करके मैं इसे कट कर लूँगी। और सबसे पहले मैं इसे प्रेस कर लूँगी, चाहे कॉटन है लेकिन फिर भी एक बार प्रेस कर लेंगे तो सीम्स जो है आपकी वो सारी बैठ जाती हैं। तो देखिए, इस तरह से आपकी बची हुई जो पट्टियाँ हैं या बचे हुए जो फैब्रिक है, आप उन्हें इस तरह से ज्वाइन कर करके एक अच्छी सी चीज़ बना सकती हैं। तो देखिए, अब इसके बाद हम पीछे एक और फैब्रिक लगा दूँगी मैं, और मेरा ये तैयार हो जाएगा। ये देखिए, मैं 11 एंड हाफ पे मेजरिंग करके इसे कट कर रही हूँ, निशान लगा रही हूँ। तो आप भी इस तरह से अपना निशान लगा के कट कर सकते हैं। देखिए, फिर आगे कुशन जो है वो सिंपल तरीके से सिल लेना है। मैं एक वीडियो मैं पहले भी अपलोड कर चुकी हूँ कुशन बनाने पे कि कुशन किस तरह से बनाते हैं। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। तो चलिए, अब कट मैं इसे अपना कुशन को रेडी कर लेती हूँ।
ये ये हमारा रेडी है।
देखिए, जैसे मैंने पहले भी बोला था आपको कि देखिए मैंने इसको बिल्कुल स्क्वायर कर लिया है। मैंने स्केल से इस पर निशान लगा लिए थे, लाइनिंग लाइन लगाकर अब इसे बिल्कुल स्क्वायर करके इसे कट कर दिया है साइड से जितनी भी मेरी ऊपर नीचे कपड़े थे। और ये मेरा सेकंड फैब्रिक है जो उसके नीचे लगाऊंगी, तो इसी से मेरा ये कुशन कवर रेडी होगा।
तो ये देखिए, ये हमारा टिन है और ये मेरा कुशन कवर है जो मैंने बना चुकी हूँ। तो इसको अब मैं इसके ऊपर स्टिक कर दूँगी। चाहे तो आप फेविग्लू से कर लीजिए एज़ यूजुअल, चाहे आप सेफ्टी पिन से कीजिए, चाहे आप इस पर नीडल और थ्रेड से कर सकते हैं, चाहे आप इसे ग्लू गन से लगाइए, जैसे भी आपका हो, आपकी इच्छा, आप उस तरह से। ये देखिए, ये नीचे मैंने पिंस लगाई हैं क्योंकि ये वॉशेबल है। आप इसके बाद इसे आप अपनी पिंस को निकाल कर, सेफ्टी पिंस को निकाल कर इसे उतार सकती हैं और इसे वॉश कर सकती हैं। और इसीलिए मैं ये जो कुशन कवर बनाया है, इसमें कुशन देंगे ताकि बैठने में ही सॉफ्ट लगे, तो इसीलिए मैंने ये बनाया है। देखिए, मैंने इसे कुशन को भी इसके साथ ही पेस्ट कर दिया है, मैंने फेविग्लू से इसे चिपका लिया है। और ये देखिए, ये मैंने इसके अंदर कुशन डाल दिया अपना, और मैंने उसको नॉटिंग एक साइड से खुला ही रखा था और उस पर मैंने इस तरह से डोरी और टेजल्स लगा दिए हैं, ताकि जब भी मैं इसे मुझे वॉश करना हो तो मैं टेजल्स खोल के इसको अपनी कुशन को कुशन को निकाल सकती हूँ और कुशन कवर के साथ ही इसे वॉश करके इसे फिर इस तरह से डाल सकते हैं। तो ये आपका वॉशेबल पॉफ तैयार हो गया है, बैठने में बहुत ही कंफर्टेबल है। देखिए, जहाँ पे एक बात और देखिए, जहाँ देखिए कुशन के नीचे जहाँ पे मैंने ये कुशन स्टिक किया है, आप कुशन के जगह टिन के ऊपर एक अपना वुडन बोर्ड भी यूज़ कर सकती हैं, जिससे इसकी लॉन्ग लाइफ और हो सक हो जाएगी। तो आप भी इस तरह से इजीली से दस मिनट में आप अपना इस तरह से पफ तैयार कर सकती हैं और इजी टू कैरी है, आप कहीं पे भी उठा के इसे ले जाएं और वहाँ पर बैठिए। तो ये है मेरा ज़ीरो कॉस्ट में आपका टेन मिनट में ब्यूटीफुल सा पफ जो आपका वॉशेबल भी है। तो कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और मुझे साथ ही ये भी बताइए कि आप नेक्स्ट और आगे क्या-क्या देखना चाहते हैं इस तरह से। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। Till then bye, thank you for watching.